हर खबर पर हमारी नजर।
बिहार की 40 सीटों का पूरा हिसाब किताब।
पहला रुझान और पहला परिणाम दिखाएंगे आपको सबसे पहले।
lok sabha chunav के नतीजे सटीक विश्लेषण के साथ।
झारखंड की 14 सीटों पर भी रहेगी हमारी पैनी नजर।
सिर्फ darsh news पर सुबह सात बजे से लगातार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। देश भर में lok sabha chunav का शोर अब थम गया है, अब परिणाम के शोर मचने शुरू हो गए हैं। कुछ ही घंटे बाद रुझान आने शुरू हो जाएंगे और फिर परिणाम भी आ ही जाएंगे। लेकिन उससे पहले हम लोग एक हॉट सीट है बिहार की बक्सर, उसके बारे में जानते हैं। वहां क्या समीकरण है, वहां कौन आगे चल रहा है और कौन पिछड़ रहा है, कौन वहां पर गोटी खराब कर रहा है और किसका खेल वहां पर बन रहा है, सभी चीज जानेंगे। एग्जिट पोल भी देखेंगे और बक्सर की तमाम चीजों को हम लोग जानेंगे। नतीजों से पहले चलिए जानते हैं कि बक्सर में कौन जीत रहा है। देखिए, चुनाव पंचायत का हो या विधानसभा का या फिर लोकसभा का ही, बिहार की जनता की इनमें काफी रुचि होती है। वैसे तो राष्ट्रीय स्तर पर जाति और समुदाय की स्थिति को देखते हुए राजनीतिक टिकटों का वितरण राजनीतिक टिकटों का वितरण करते हैं, लेकिन बिहार में जातिगत समीकरण और इसको लेकर चर्चा ज्यादा मुखर है। तो buxar lok sabha seat की बात करें तो buxar lok sabha seat पर इस बार का चुनावी मुकाबला काफी दिलचस्प हो गया है। बीजेपी ने दो बार के सांसद अश्विनी चौबे का टिकट इस बार काट दिया। भाजपा ने इस बार Mithilesh Tiwari को अपना प्रत्याशी बनाया है। वहीं आरजेडी ने जगदानंद सिंह के बेटे Sudhakar Singh को उम्मीदवार बनाया, जबकि पूर्व आईपीएस अधिकारी आनंद मिश्रा निर्दलीय चुनावी मैदान में है। buxar lok sabha seat पर अगड़ी जाति के साथ ओबीसी और एमबीसी यानी अति पिछड़ी जाति मतदाता अच्छी खासी तादाद में है। बीजेपी ने दो बार के सांसद साल 2014 और 2019 में अश्विनी चौबे का टिकट इस बार काट दिया। भाजपा ने Mithilesh Tiwari को अपना प्रत्याशी बनाया। Mithilesh Tiwari पिछले तीन से भी ज्यादा दशक से यहां सक्रिय हैं। उनको कैंडिडेट बनाने का पार्टी के कार्यकर्ताओं ने भी स्वागत किया है। हालांकि यहां के स्थानीय लोगों, खासकर युवाओं में अश्विनी चौबे को लेकर काफी नाराजगी भी है। Mithilesh Tiwari हर संभव कोशिश में जुटे थे कि बीजेपी के कोर वोट बैंक में किसी तरह की दरार न आए। उन्होंने नया नारा भी दिया, छोड़ो सारे क्लेश को, सांसद बनाओ मिथिलेश को। बीजेपी के Mithilesh Tiwari के मुकाबले आरजेडी के पार्टी आरजेडी ने पार्टी के वरिष्ठ नेता जगदानंद सिंह के बेटे Sudhakar Singh को चुनाव मैदान में उतारा। Sudhakar Singh भी मिथिलेश की तरह अगड़ी जाति से आते हैं। मिथिलेश जहां ब्राह्मण तो वहीं सुधाकर राजपूत जाति से हैं। ब्राह्मण वोट बैंक के बीजेपी से खिसकने की संभावनाओं से आरजेडी उत्साहित थी, लेकिन ओबीसी जैसे कुशवाहा, यादव और अति पिछड़ी जातियों खासकर निषाद को साधने Sudhakar Singh के लिए चुनौती बना हुआ था। उनको साधना चुनौती बनी हुई थी Sudhakar Singh के लिए।
दरअसल ददन पहलवान भी आरजेडी के लिए सिरदर्द बने हुए थे। ददन निर्दलीय चुनाव मैदान में है। यादव वोट बैंक में उनकी अच्छी पैठ मानी जाती है, जो आरजेडी का कोर वोट बैंक है। साल 2004 के लोकसभा चुनाव में ददन पहलवान बसपा के टिकट पर चुनाव लड़े थे और तकरीबन एक दशमलव आठ शून्य लाख वोट हासिल किया था। उधर पूर्व आईपीएस अधिकारी आनंद मिश्रा इस बार buxar lok sabha seat से अपना भाग्य आजमा रहे हैं। अब सबके मन में यही सवाल उठ रहा है कि आनंद मिश्रा किसका खेल बिगाड़ेंगे, बीजेपी या फिर आरजेडी का। अश्विनी चौबे से नाराजगी का असर जमीन पर भी देखा जा रहा है। ऐसे में बीजेपी को ब्राह्मण वोट बैंक के खिसकने का डर है। पिछले दिनों प्रधानमंत्री मोदी ने बक्सर क्षेत्र में रैली की थी। Mithilesh Tiwari इससे खासे उत्साहित थे। बता दें कि साल 2009 का लोकसभा चुनाव छोड़ दें तो साल 1996 से अभी तक बीजेपी यहां से जीत हासिल करती रही है। साल 2009 से यहां से आरजेडी के जगदानंद सिंह ने जीत हासिल की थी। 2009 में buxar lok sabha क्षेत्र में विधानसभा की छह सीटें आती है, बक्सर, ब्रह्मपुर, दिनारा, रामगढ़, राजपुर और डुमरांव। फिलहाल buxar lok sabha क्षेत्र के तहत आने वाली विधानसभा की सभी छह सीटों पर महागठबंधन का कब्जा है। तो ऐसे में अगर विधानसभा वाले नतीजे अगर रिपीट करते हैं तो फिर यहां पर महागठबंधन को फायदा होता दिख रहा है। अब चलिए जानते हैं बक्सर में क्या जातीय समीकरण है और कौन-कौन से उम्मीदवार हैं और उनकी क्या पकड़ है वहां पर। देखिए, buxar lok sabha seat के पिछले तीन चुनावी नतीजों को देखा जाए तो यह पता चलता है कि बीजेपी का वोट प्रतिशत यहां 27% तक बढ़ा है, जबकि आरजेडी के वोट में भी 15% की बढ़ोतरी हुई है। साल 2009, 2014 और 2019 के चुनाव के आंकड़ों से भी यह पता चलता है कि अन्य को मिलने वाले वोट प्रतिशत में अच्छी खासी कमी आई है। बीजेपी को बक्सर में सवर्ण मतदाताओं पर भरोसा है और आरजेडी मुस्लिम यादव समीकरण के अलावा पिछड़े और अति पिछड़े समुदाय में आने वाली अन्य जातियों को अपने साथ लाने की कोशिश कर रही है। अब Mithilesh Tiwari के बारे में जानिए। Mithilesh Tiwari पिछले तीन दशक से ज्यादा वक्त से बीजेपी में हैं और उन्होंने यहां पर पार्टी के लिए काफी काम किया है। वह buxar lok sabha क्षेत्र के सभी इलाकों को पहचानते हैं। 2015 के विधानसभा चुनाव में Mithilesh Tiwari बैकुंठपुर सीट से विधायक बने थे। वह बिहार बीजेपी में प्रदेश उपाध्यक्ष और प्रदेश मंत्री भी रहे हैं। वर्तमान में वह बिहार बीजेपी के महामंत्री हैं। आरजेडी के उम्मीदवार Sudhakar Singh पूर्व मंत्री और बिहार आरजेडी के अध्यक्ष जगदानंद सिंह के बेटे हैं। जगदानंद सिंह 2009 में यहां से चुनाव जीत चुके हैं, लेकिन 2014 और 2019 के लोकसभा चुनाव में वह हार गए थे। जगदानंद सिंह आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद यादव के करीबियों में शामिल हैं। सुधाकर बिहार सरकार में कृषि मंत्री रह चुके हैं और वर्तमान में रामगढ़ सीट से विधायक हैं। Sudhakar Singh को यहां पर अपनी किसानों का समर्थन होने की छवि का फायदा मिल सकता है। वह किसानों से जुड़े मुद्दे को लगातार उठाते रहे हैं। हाल ही में उन्होंने कहा था कि कृषि विभाग में घोर भ्रष्टाचार हुआ है और उनके पास इसके पुख्ता प्रमाण हैं।
आरजेडी के लिए बागी उम्मीदवार ददन सिंह यादव उर्फ ददन पहलवान मुसीबत बने हुए हैं। ददन पहलवान ने 2014 के लोकसभा चुनाव में बसपा के टिकट पर यहां से 1.84 लाख वोट हासिल किए थे। ददन सिंह यादव उर्फ ददन पहलवान डुमरांव विधानसभा सीट से चार बार विधायक का चुनाव जीत चुके हैं। वह बिहार सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। उन पर कई मुकदमे दर्ज हैं। ऐसे में ददन पहलवान इस सीट पर आरजेडी के आधार वोट बैंक यादव में सीधे सीधे तौर पर सेंधमारी कर सकते हैं। अब चले आइए चौथे कैंडिडेट पर, आनंद मिश्रा। ये भी काफी चर्चित हैं क्योंकि आईपीएस अधिकारी रह चुके हैं। बीजेपी के लिए यहां पर आईपीएस अफसर रहे आनंद मिश्रा मुश्किल खड़ी कर रहे हैं। आनंद मिश्रा इस सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। उन्होंने बीते साल दिसंबर में अपने पद से इस्तीफा दिया था और दावा किया था कि भाजपा ने उन्हें टिकट देने का वादा किया था। मिश्रा कहते हैं कि वह चुनाव जरूर जीतेंगे। मिश्रा चूंकि ब्राह्मण समुदाय से आते हैं, इसीलिए वह इस वोट बैंक में सेंधमारी कर सकते हैं। और एक और फैक्टर है अश्विनी चौबे का, जिनका टिकट कटा। बीजेपी के लिए यहां मुश्किल अपने वर्तमान सांसद अश्विनी चौबे की नाराजगी से भी है। अश्विनी चौबे अब तक Mithilesh Tiwari के समर्थन में चुनाव प्रचार करते नहीं दिखाई दिए। टिकट कटने के बाद उन्होंने खुलकर नाराजगी भी जताई थी। प्रधानमंत्री मोदी की बक्सर में आयोजित चुनावी जनसभा में भी अश्विनी चौबे नहीं पहुंचे थे और यह माना जा रहा है कि उनकी नाराजगी बरकरार है। चौबे पिछले दो चुनाव यहां से जीत चुके हैं। बताया जाता है कि उनके खिलाफ क्षेत्र में सत्ता विरोधी लहर थी और इसी वजह से उनका टिकट कटा। अब लोगों की चौबे से और चौबे की भाजपा से नाराजगी का असर जो भी हो, लेकिन यह मुद्दा है। वहीं बसपा ने बक्सर से अनिल कुमार को टिकट दिया है। पार्टी प्रमुख मायावती उनके समर्थन में चुनावी जनसभा को संबोधित कर चुकी हैं। अनिल कुमार कुर्मी समुदाय से आते हैं और अगर बसपा के परंपरागत दलित मतदाताओं का समर्थन उन्हें मिलता है तो वह भी चुनावी खेल बिगाड़ सकते हैं। राजनीतिक दलों से मिले आंकड़ों के मुताबिक buxar lok sabha seat पर सबसे ज्यादा ब्राह्मण मतदाता हैं और उनकी संख्या यहां चार लाख है। यादव मतदाताओं की संख्या लगभग तीन दशमलव पांच लाख, राजपूत मतदाताओं की संख्या तीन लाख है, भूमिहार मतदाता दो दशमलव पांच लाख है। बक्सर में मुस्लिम मतदाता डेढ़ लाख के आसपास हैं। इसके अलावा दलित समुदाय के मतदाता भी एक लाख से ज्यादा हैं और ओबीसी की अन्य जातियां अच्छी खासी संख्या में हैं। buxar lok sabha seat में छह विधानसभा सीटें आती हैं जो मैंने आपको पहले बताया था, बक्सर, ब्रह्मपुर, राजपुर, डुमरांव, रामगढ़ और दिनारा। 2020 के विधानसभा चुनाव में इन सभी सीटों पर इंडिया गठबंधन या महागठबंधन के उम्मीदवारों को जीत मिली थी। इन छह सीटों में से तीन सीटें आरजेडी, दो सीटें कांग्रेस और एक सीट सीपीआई एमएल के पास है। तो आनंद मिश्रा निश्चित रूप से ब्राह्मण का वोट काटेंगे, उधर ददन पहलवान हैं जो यादवों का वोट काटेंगे, और उधर अनिल कुमार हैं जो कि कुर्मी समुदाय से आते हैं, उनको भी डर है कि वो भी वोट काटेंगे। तो ऐसे में बक्सर का जो चुनावी संग्राम है वो बेहद दिलचस्प है और अभी किसको जीत बता देना ये कहना गलत होगा कि ये कैंडिडेट जीत जाएगा या ये कैंडिडेट हार जाएगा, लेकिन आपने देखा कि किस तरीके से वहां पर समीकरण है।
सवर्ण जाति के मतदाता काफी ज्यादा हैं और ऐसे में अश्विनी चौबे की नाराजगी है और IPS Anand Mishra जो कि टिकट काटेंगे, वोट काटेंगे, माफ कीजिएगा। तो ऐसे में मुश्किल खड़ी होती दिख रही है Mithilesh Tiwari के लिए। लेकिन पीएम मोदी ने सभा वहां पर की थी और बगल में वाराणसी है, तो वाराणसी में का भी कुछ असर पड़ेगा बक्सर पर, ये जाहिर सी बात है। और बीजेपी का वोट प्रतिशत बढ़ा भी है। कांटे की टक्कर जरूर है Sudhakar Singh और इसमें Mithilesh Tiwari में, लेकिन जीत किसकी होगी ये कहना बड़ा मुश्किल है। कुछ एग्जिट पोल्स Mithilesh Tiwari को के जीत का दावा कर रहे हैं, कुछ एग्जिट पोल में Sudhakar Singh को बढ़त दिखाई जा रही है। तो अब देखिए क्या होता है, कुछ ही घंटों में रुझान आने शुरू हो जाएंगे और पता चल जाएगा कि बक्सर का बॉस कौन बनता है। फिलहाल के लिए इतना ही, तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।